इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Nervicharge D Tablet एक विटामिन की तरह है जो शरीर की हर कोशिका में पाया जाता है। शरीर की कोशिकाएं इसका उपयोग ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए करती हैं, जो कोशिका वृद्धि और रखरखाव के लिए उपयोगी है। यह एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी कार्य करता है, जो शरीर को ऑक्सीकरण करने वाले अणुओं के विभिन्न हानिकारक प्रभावों से बचाता है। ये शुक्राणु डीएनए के विखंडन को रोकता है और शुक्राणु डीएनए की गुणवत्ता में सुधार करता है और प्रजनन क्षमता की संभावना को बढ़ाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये शरीर को वसा को ऊर्जा में बदलने में मदद करता है और हृदय और मस्तिष्क के कार्य, मांसपेशियों की गति और कई अन्य प्रक्रियाओं के लिए महत्वपूर्ण है। दो, ये प्रतिरक्षा प्रणाली के समुचित कार्य के लिए आवश्यक है और ऊतक के निर्माण और मरम्मत में महत्वपूर्ण है। तीन, ये तनाव दूर करने में प्रभावी है और पुरुषों में शक्ति और जीवन शक्ति बढ़ाने में मदद करता है। चार, ये प्रदर्शन को बढ़ाने, प्रतिरक्षा के निर्माण और वजन प्रबंधन को बढ़ावा देने के लिए एक प्राकृतिक उपचार के रूप में प्रयोग किया जाता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।